नमस्कार दोस्तों, Amit Thinks यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। हम इस वीडियो में देखेंगे कि हम E challan ऑनलाइन कैसे पे कर सकते हैं। हम ये भी देखेंगे कि हम चेक कैसे कर सकते हैं कि हमारा कोई Pending notice, कोई पेंडिंग चालान है वो कहाँ है और कितना पे करना है। इसके अलावा हम चेक करके जो पेंडिंग चालान है उसको पे कर सकते हैं और प्रिंट भी कर सकते हैं रिकॉर्ड के लिए। ये सब कुछ हम इस वीडियो में देखेंगे। इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। हम इस, हम इसमें E challan देखेंगे कि आया है कि नहीं, अगर आया है तो कैसे देख सकते हैं, कैसे प्रिंट कर सकते हैं डॉक्यूमेंट को, PDF को। उसके अलावा कौन से कौन से ज़रिए से हम ऑनलाइन पे कर सकते हैं, पेटीएम से पे कर सकते हैं कि नहीं, नेट बैंकिंग से कर सकते हैं कि नहीं, या फिर या फिर अथॉरिटी पे जाके पे कर सकते हैं कि नहीं, सब कुछ देखेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले आप ब्राउज़र पे जाइए, यहाँ पे टाइप कीजिए delhitrafficpolice.nic.in। ये हमने लिंक डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया है। इसको ओपन करने के बाद देखिए दिल्ली ट्रैफिक पुलिस की साइट आ गई। अब सिस्टम बहुत ही आसान कर दिया गया है Pending notice देखने का और पे करने का जो चालान है आपका। यहाँ पे नोटिस पे जाइए बस और Pending notice पे क्लिक कीजिए। Pending notice पे क्लिक करने के बाद आपको व्हीकल नंबर डालने हैं, नोटिस नंबर। अगर नोटिस नंबर नहीं है और चेक करना है सिर्फ तो व्हीकल नंबर डालिए। हमने व्हीकल नंबर डाला। अब हमें सर्च डिटेल्स पे क्लिक करना है। आपकी व्हीकल में आपकी गाड़ी हो, बाइक हो, स्कूटी हो, स्कूटर हो, कुछ भी हो, आप यहाँ पे डालिए और उसके बाद सर्च डिटेल्स पे क्लिक कीजिए देखने के लिए कि कोई Pending notice है कि नहीं। अब मैंने क्लिक किया। अब इसने मोबाइल नंबर पे वेरिफिकेशन के लिए एक ओटीपी भेजा है। अब ओटीपी डालिए। अब सबमिट पे क्लिक कीजिए। अब देखिए सबमिट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक हमारा आ गया है नोटिस। ये नोटिस नंबर है, व्हीकल नंबर आ गया, डेट कौन सी थी ऑफेंस की, क्या ऑफेंस है, ऑफेंस डिटेल्स आ गई, जैसे ओवर स्पीडिंग हो गया, इमेज भी लिखी है, इमेज भी आ जाएगी, अगर इमेज पे क्लिक करेंगे तो दिख जाएगा। उसके बाद यहाँ देखिए पे नाउ बटन है, पेमेंट वेरीफाई, पेमेंट करी है कि नहीं ये बाद में चेक कर सकते हैं। और कोई ग्रीवेंस है, अगर आपको दिक्कत है कि ये गलत हुआ है मेरे साथ, तो यहाँ अप्लाई पे क्लिक कर दीजिए। अब हम अब पे करेंगे। पेमेंट के लिए देखिए अमाउंट लिखिए दो हज़ार रुपये, यहाँ पे आपकी अमाउंट लिखी आ जाएगी। यहाँ पे नोटिस अगर आपको प्रिंट करना है तो क्लिक कीजिए। देखिए यहाँ पे लिखा है पे नाउ, मैं पे नाउ पे क्लिक करूँगा। अब देखते हैं कौन से कौन से ऑप्शन है पेमेंट के। ये देखिए दो हज़ार का आ गया हमारे पास, ये पेमेंट आईडी आ गया। अब पेमेंट गेटवे सेलेक्ट करते हैं। ये देखिए मल्टी बैंकिंग है, मैं इस पर क्लिक करूँगा। आप यहाँ से टर्म्स चेक कर सकते हैं, ये रहा टर्म्स। ये पढ़ने के बाद ओके क्लिक कीजिए। I have read all the items, accept the terms. आप कंटिन्यू, कंटिन्यू से पहले एक ये वेरिफिकेशन कोड दिखाएगा, कैप्चा, ये डालिए।
अब ये देखिए ऑप्शन आ गया, यहाँ पे डेबिट कार्ड से पे कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड से पे कर सकते हैं, यहाँ पे यहाँ पे इंटरनेट बैंकिंग है या और यहाँ यूपीआई से है, यूपीआई से पे कर सकते हैं, इंटरनेट बैंकिंग से। इंटरनेट बैंकिंग से आप यहाँ पे बैंक सिलेक्ट कीजिए। पे करने के बाद यहाँ से आपको पे करना है। पे करने के बाद आपका ये हो जाएगा और जब वहाँ पे वेरिफिकेशन स्टेटस है वो थोड़ी देर बाद लिखा आ जाएगा कि आपने पेमेंट कर दिया है। तो दोस्तों धन्यवाद ये वीडियो देखने के लिए। हमने इस वीडियो में देखा कि कैसे हम अपने चालान चेक कर सकते हैं, कौन से कौन से चालान आए हैं उसकी पिक्चर चेक कर सकते हैं वेरिफिकेशन के लिए। उसके बाद हम ये भी चेक कर सकते हैं कि हम कैसे प्रिंट कर सकते हैं नोटिस, नोटिस नंबर देख सकते हैं। उसके बाद पेमेंट ऑप्शन देख सकते हैं। देखिए internet banking, debit, credit card, भीम यूपीआई सबसे आप पे कर सकते हैं। तो दोस्तों धन्यवाद ये वीडियो देखने के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे कृपया वीडियो लाइक कीजिए, Amit Thinks यूट्यूब चैनल को Subscribe कीजिए। धन्यवाद।